अब बॉर्निंग तू अली स्टुडेंट्स स्वागत आप सभी का जैसलेंटर्स के इस करंट अफेर वीडियो स्रीज में आज है बाइस जुलाई इस वीडियो में हम 22 जुलाईस की करंट अफेर को कवर करेंगे लास्ट वीडियो के कोश्चन से शुरू करते हैं विद विच कंट्री इंडिया है साइंड MOU टू डेवलेप स्ट्राइटिक पेट्रॉलियूम रिजर्व तो हाल ही में इंडिया ने अभी MOU साइन किया है वो किस कंट्री के साथ किया है फॉर स्ट्राइटिक पेट्रॉलियूम रिजर्व यानि कि हम अपना पेट्रॉल स्टेज होने पे उसका रिजर्व कर सकें तो इंडिया ने जो पाटनेशिप करिए वो US से के साथ करिए So आज के पहले कोश्चन चेश स्युरुआत करते हैं Which ministry has launched मनोदरपण to focus on mental health mental health को focus करने के लिए किस ministry ने मनोदरपण को launch किया So आपको बताना इसके कौन सी ministry ने गिया है So answer is MHRD MU Ministry of Human Resource Development इसके मिनिस्टर है रमेश पोकरियाल निशांग जी उन्होंने Tuesday में इसे लॉंच किया है मनुदरपड को कि जो इस्टुडेंट्स हैं Amit Covid-19 बहुत mentally effect हो रहा है उन पर तो उसके लिए इनिशियेटिव लॉंच किया गया है इसमें क्या होगा जो audios होंगी videos के form में मतला audios and videos इसके form में बहुत सारी activities जो psychological support देगी students को कि वो एक well-being और एक अच्छे से रह सके इस pandemic कि नेक्स्ट रिसेंटली लाल जी टंडन हैस पास्ट अवे वाज़ा गवर्नर ओफिच स्टेट लाल जी टंडन जी कल एकस्पायर हो गए एंड वो किस स्टेट के गवर्नर थे आपको यही बताना है वेरी जी कोशें आंसर इस मध्यापरते वो लखनाउ में मेदानता हस्पाल में थे अभी एडमिट एंड उन्हें जो प्रॉब्लम जो उन्होंने जो अभी रिपोर्ट करवाई थी वो करवाई थी कि मेंस उन्हें यूरिनेरी प्रॉब्लम एंड फीवर की शिकायत उन्हों और अनब्रोकन कोलचेक उखेश है सब्सकी कोई एपर्ट नहीं होती है तो अब एक एडसे लांच क्याया है वह सब्सक्राप्रॉस अबेकर पेछांगा है से नहीं तो खराब होजेगा तो उसके लिए कूल डॉली लॉंच करी है किस एरपोर्ट ने करी है तो आपको इसका आंसर बताना है तो आंसर इस जी एम आर हैदराबाद इंटरनेशनल एरपोर्ट अभी इनों नहीं कूल डॉली लॉंच करी है कि इसमें क्या होगा कि मंतलब यह क्या करेगा टाम्प्रेचर को एंड टाइम को मेंटेन करेंगे यह टाम्प्रेचर सैंसिटिव होगी जासे कि जो दवाईयों के जो प्रोडक्ट से हैं उनको maintain रखा जा सके next who is the CEO of IBM IBM के CEO को बताना आपको और यह question इसलिए important बन जाता है क्योंकि अभी हाल ही में PM Narendra Modi जी ने इनको video conferencing करी थी और इन्हें बधाई भी दे थी कि आप global head बन गए हैं किस company के IBM के so answer is Arvind Krishna Arvind Krishna क्से अभी video call करी थी किसमे PM Narendra Modi जी ने so Shantanu Narayan तो adopt के है Air Rajiv Suri Nokia के है ना so question important क्यों बना था क्योंकि अभी इन्होंने interact किया था PM Narendra Modi जी ने किस से IBM के CEO जो की है Shri Arvind Krishna through video conferencing who has inaugurated the Zoram mega food park limited at Olasib in Mizoram Mizoram में भी Zoram mega food park inaugurate किया गया तो किस ने किया तो food park अगर inaugurate करें तो food ministry food processing ministry नहीं किया हुआ और उसकी जो minister है वो कौन हर सिम्रत को और बादल हर सिम्रत को और बादल तो नितिन गटकरी तो आपके ट्रांस्पोर्टेशन हो गए अमेश्या हो गए ministry minister of home affairs और अर्जुन मंदा वो कौन है minister of tribal affairs हर सिम्रत को और बादल जो पंजाब से आते हैं और उन्होंने ही इसे लॉंच किया जोरम mega food park को ओके यह कहां पे है यह located का पे नह 54 पे यह ऐसा बताया जा रहा है कि यह कितने पाँच हजाल लोगों को रोजगार देगी और पच्चेस हजार फार्मर इससे बेनेफिटेट हो गए which ministry has launched RAISE national program RAISE national program अभी launch हुआ है तो किस ministry ने किया है answer is ministry of power RAISE जो program है यह related है air quality से कि में इसकी full form हो जाती है retrofit of air conditioning to improve indoor quality indoor air quality for safety and efficiency so union ministry of power उन्होंने इसे launch किया and जो ministry of power की जो company है government of India की जो company है वो कॉंच के EESL headquarters in New Delhi energy efficiency services limited उसने USAID USAID में जो US की जो agency for international development उसके साथ collaborate करके जीक है related to air quality index है ना जो यह सब पर बनाएंगे ना air purifier के जो start-ups होंगे companies होंगे यह बहुत आगे जाके बहुत ज़्यादा benefit होईंगे union minister for power inaugurated India's first public electric vehicle charging plaza in कहां पर अभी electric vehicle charging plaza भी inaugurate किया मिनिस्टर ओफ पावर ने तो वो लॉंच किया है न्यू डेली में ठीक है आरके सिंग जी जो है minister of power उन्होंने अभी न्यू डेली में electric vehicle charging plaza लॉंच किया कहां पर चैंस ford club न्यू डेली में ठीक है एंड वही सेम जो मिनिस्टर ओफ आवर की जो कंपनी है यह एसल ने collaborate किया NDMC से ओके इसमें यह जो plaza है वो five electric vehicle charge of different specification यह इस पाइप कुछ होता charging plaza global real estate transparency index अभी आई है तो किसने परबेश करी answer is इसमें से किजिने निकरी है न तो none of the above हो जाएगा JLL निकरी है Jones Lang lessons इसने अभी जो global real estate transparency index से इसे launch किया तो इंडिया की जो rank रही है उसमें 34 रही है एंड यह 11th edition था यह भी कई बाद question कुछ लाए था किस edition किस ने publish करी क्या रेंक रही किसने टॉप करा तो टॉप बाई UK 2nd USA 3rd Australia मॉन्ट ब्लैंक माउंटेन रेंज इस वन अप दी हाइएस माउंटेन इन तो जो मॉन्ट ब्लैंक माउंटेन है वो हाईस माउंटेन कहां पर है रहा है तो आंसर इस एल्प्स ओके एल्पस इन यूरोप तो यह बहुत यूज में क्यों आया क्योंकि इंडिया का 54 सालों बाद वहां पर एक जो क्रैश हुआ था एर इंडिया का विमान एर इंडिया फ्लाइड जो थी 101 जिसमें 177 लोग एंड फ्लाइड थी वो कांचेंग जूंगा प्लेन जो था जैन्वरी 24 1966 में क्रैश हो गया था कहां पे मॉन्ट ब्लैंक में तो आज उसके 54 साल बाद ठीक है वहां पर क्या मिला है इंडियान न्यूस्पेपर मिला है उसके ग्लेशियर जो पिगल रहा है MR में नTakeशियर में वहां पर एक नूस्पेपर मिला और नूस्पेपर किसका था दा हिंडू का दा हिंडू मिला हैं वहां से ओड्येश्ट हमें यह घून आजिए जमीर मिक्टर फांट ओक नेक्स्ट What was the price of the contract signed between Ministry of Defense and BEML भारत अर्थ मोवर्स लिमिटेड अभी Ministry of Defense and BEML ने एक प्रोजेक्ट साइन किया और उसका क्या प्राइज रखा गया है जो उन्हें प्रोजेक्ट मिला है प्राइज रेट 557 करोर 557 करोर ठीक है इन्हें भी राजना सिंघ ने बीए BEML को दिया एंड क्या बनाने जा रहे है माइन प्लोओ क्या होता है फॉट टैंक के आ गे काते काटे काटे से होता है प्लोओ जो खो देते है वह लगा दिया जाता है टैंक के आगे, ठीक है, इससे क्या होता है कि मीन्स अगर कोई माइन प्लॉख अननी है, तो यही अभी प्रोजक्ट किसे दिया गया है, बेमल, एंड इस दे इनिचेटिप और मेकिन इंडिया, टी-90 टैंक के लिए, ओके, तो गई, वीडियो को जादा से यादा शेयर कर एंड वीडियो को लाइक कर दीजे, तो आज की कॉस्चिन अप दीडे है, नेम दी फॉस्ट किर्केटर तो ब्रेक नो सलाइवा ऑन बाल रूल, अभी हाल ही में किस किर्केटर ने नो सलाइवा ऑन बाल रूल को तोड़ दिया है, उसी का अंसर आपको देना है एंड इसका बॉक्स में टेलीग्राम चैनल के लिंक के डाल रहा हूं, वहां से चैनल को जॉइन करके पीडिएफ को डाउनलोड कर लीजे, एंड थैंक्स वाचिंग इस वीडियो, ओके,